खुश रहो जैसे अराम कहां रहते भारत में नेपाल नजदी को बोलो हमने लिख लिए जल्दी बोलो हम थोड़ा इस पीर में जी जी और बोलो पतनी है जी जी अच्छा हम नहीं आते हैं हम बोलो और बोलो हम बोलो बोलो अधी हकीकत आदा फसाना यह प्रोगाम है इंडिया में नियुजटीन का उससे मीं रूड़ा हो उसमें लिए से मैं इन देखा उससตब मेरे को यह प्रोलो और आपके साथ प्रतक्ष चमतकार भी किया है इसलिए पर्चे में लिखा आप दोनों के साथ प्रतक्षे चमतकार सन्यासी बाबा ने किया ठीक है जी तो पहले ही आपके घर पर सेना पहुंच चुकी है आपको करेंट जैसा लगता है यह माइक चालू हुए अब आख बंद करेगा तो बाबा जी सामने रहता है जी तो आप पहले ही सन्यासी बाबा से जोड़ चुके थे और आपके जीवन में इसलिए पहले ही सेना आचुकी थी करंट जैसा सरी में लगता है बीमार बने रहते हैं स्वांस लेने में दिक्कत खाने का मन नहीं करता है क रामदाम से परिसान पतनी को भी पूरे सरी में पीड़ा है लेकिन इनको भी आराम लगना शुरू हो गया है सेना पहुंच गई है और हमेशा करपा रहेगी अब आंगे साधना का अशिर्वान आगे बनेगा उसका वो आज सही लगेगा अचा हिंदी नहीं आता है नेपाली हो कहां से हो नेपाल में तो आपको नेपाली भासा दी है बंदेली भी समझते हो वीडियो देख देख के क्या नाम है साहिल साहिल दो है नाम उसमें एक कुल राज है और एक साहिल है तुमारा से अनीता हर सेरे अच्छ एक मंत्र आया इसका जाप करों दोनों को हम जाड़ा अभी लगा देते हैं सामने खड़े हो जाओ मुठी बांद के आशिरवाद चल अगला नंबर आज बहुत लंबे देर तक दरवार चला नहीं दुर्श आखलो लो यह बांट देंगे तुम्हें आशिरवाद खुश रहो यहाँ थैंक्यू बहुत फिरी है इस देश में थैंक्यू बहुत फिरी है आजी बेटी की साधी के लिए बहुत बहुत साथ हुआ यह उठा के यहाँ रख देओ ले मत जाना